बिना ATM काड के Paytm कैसे चलाएं अर्थात बिना ATM के किस प्रकार से आप ATM चला सकते हैं सिर्फ अपने आधार काड की मदद से चला सकते हैं आप ATM वो भी पांच मिनट के अंदर दोस्तों यदि आपके पास में बैंक काउंट है और ATM काड नहीं है इसके कई सारे कारण हो सकते हैं यदि आप अभी अभी नहीं मतलब अभी अठा परस के हुए हो और आपके पास में बैंक अकाउंट है लेकिन ATM काड नहीं है समझ गए तो दोस्तों आपको चिंता करने की जरूत नहीं है आप अपने आधार काड से आप अपने आधार काड से Paytm का इस्तिमाल कर पाएंगे इसके लिए आपको यह वीडियो पूरी देखनी है एक भी स्टैप मिस नहीं करना है तो दोस्तों मैं हूँ आपका अपना दिरेंदर सिंग बेस्ट अभी आप देख रहा हैं टैकनेट में तो चलिए दोस्तों विस्तार पूरू जानते हैं किस प्रकार से आप अपने आधा आपको अपन से यहां पर साइनप का पूरा कारेवाई कर लेनी है समझ गये और आपको आना है इजक पे तो आपको को दिख जाएगा सेटिंगा एप्सट तू पहले करना है अब आपको यहां पर आके अपना bank account add करना है जैसे कि पंजाब national bank का add bank account है तो हमें एक नया bank account और add कर लेना है शी में वो बैंक भी हमारा फिलाल में पंजाब national bank में ही है यह देखिए तो इन्होंने उठा लिया है यह है तुलसी देवी wife of यह मतलब हमारी मुम्मी जी का account है और फिलाल में यह add कर लिया है तो हमें आपके पास में आएगा set up upi pin इस टाइब का समझ गए और आपको और हमें अब फिलाल में इस पर किलिक कर देना है है कि और देखे यूज डेवीट काड देश्चा समझ गहां ना इसकी जगे पर आपको अधार कर चुनाव करना है और आपको तो युद्वार आई पारम और ये व्यादा अब प्रसेट कर देना है अब यह मांग रहा है फर्स्ट डिजिट ओफ अधार काड़ के अधार कड़ के पहले चार हम लोग भर रहे हैं अभी तो हम भर दिये हैं अपना और दोस्तों हमने शुरुवात के यह जो ओटीपी आएगी यह ओटीपी अधार ओटीपी है मतलब यह ओटीपी उस मोबाइल नंबर पर आएगी जिस मोबाइल नंबर पर आपका धार काड़ लिंक होगा समझ गए और हम लोग अभी यहां से आगे बढ़ेंगे तो यहां पर एक बैंक ओटीपी आएगी और यह बैंक ओटीपी उस नंबर पर आएगी जिस नंबर पर आ बढ़ते हैं आगे बढ़ेंगे अब यह कि राज श्य अंगों का एक डिजिट पिन हम लोग कर लेते हैं तब तक और हम लोग सट कर लिए हैं आगे बढ़ते हैं फिर एक बद सुपा लेते हैं क्योंकि छुपाना जरूरी है कि हम लोगों भड़ लिया है और हम आगे बढ़ रहे हैं और देखिए यूपिए पिन सेट सक्सेस्फुली आपको ज़र आ गया होगा चेक वेलेंस को अप्शन आ गया है और यहां पर यहां पर तो दोस्तों आप आपने देखा किस प्रकार से हमने अपने अधारकार के मदद से सिर्फ पेटियम है पांच मिनट के अंदर ही यूपिए पिन सेट कर लिया था तो दोस्तों यदि आपकी उम्र फिलाल में अठा साल हुई है और आपकी जो आपका बैंक काउंट है किसी अन्य बैंक में तो मैं दोस्तों आपकी सहुलित के लिए बता देना जाता हूं कि आपको आप एक नया बैंक अकाउंट ओपन करवा लो किसी दूसरे बैंक में या आप उसी बैंक में जाकर दुवारा एक एक बार अपनी केवाई सी जरूर करवाए क्योंकि आप अभी अभी आप 18 साल के हुए हो और आप अचानक से ही अपने पुराने अकाउंट से पेटियम फॉनपे का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं यह सकते हैं आपको रिकेवाशी करवानी ही पड़ेगी यदि आपकी उम्र 18 साल से नीचे हैं और आप सोच रहे हैं कि हम भी अपने अधारकार की मदद से पेटियम का इस्तेमाल कर पाएंगे तो एकदम गलत है क्योंकि इसमें भी यूपी आई का ही नियम लागू होता है और इसमें भी आपकी उम्र 18 साल होनी ही चाहिए अपने मालता पिता के अकाउंट कर सकते हैं कोई समश्य नहीं है लेकिन दोस्तों यदि आपका बैंक अकाउंट है पं आधार कार्ड से ऐटीपी वाला जो आधार कार्च उपिए इस्तिमाल कर सकते हैं SBI, SDFC, ICI Bank और Bank of Prodha के Customer इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं ये clear है आपके पास में ATM काड नहीं है तो आप किसी भी payment bank में जएदि आप GEO किसी में इस्तेमाल करते हो ना फॉन करने के लिए तो GEO payment bank में account open कर सकते हैं जो भी 5 minute के अंदर समझ गए तो आप GEO payment bank में account open कर लें घर बैटे, गाओं बैटे, कहीं फे भी समझ गए तो आप 5 minute में account open करें और 60 minute में लेने दिन की शुरुवात करें क्या समझ आए यदि आप अपना physical bank account जोनना चाते हैं तो पंजाब national bank bank में account खुलवाएं तो दोस्तो आप अपना नया account खुलवा सकते हैं कोई समझ नहीं होगी तो दोस्तो आशा करता हूँ कि आपको हमारा यह content अच्छा लगा होगा और इस वीडियो से आपको वस्ते कोई ने कोई महत्पून जनकारी मिली होगी और बिना ATM कार्ड के सिर्फ आधार कार्ड से Paytm चलाने की बिदी है इसके बारे में मालूम पढ़ा होगा और इसमें लगने वाले सरत और कानून के बारे में पता सलिया होगा कि इस परकार से आप इसका इसका सिमाल कर सकेंगे तो दोस्तों मैं हूँ आपका अपना देंदर सिंग बेस्ट अभी आप देख रहे हैं टेक नेट मी तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी अच्छी सी वीडियो में धन्यवाद